Hello everyone, RS academy Bana YouTube channel में आप सभी को हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में 22 फरवरी 2024 का सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी को देखेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, यह सामान्य ज्ञान झारखंड के सरकारी विद्यालयों में पढ़ने वाले बच्चों को प्रतिदिन प्रार्थना सभा में बताया जाता है। तो डियर गाइज, आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो अब हम वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले हम लोग प्राथमिक स्तर कक्षा एक से पाँच का सामान्य ज्ञान देखेंगे। सबसे पहले है बुझो पहेली। नकल उतारे सुनकर बाणी, चुप चुप सुने सभी की कहानी। नील गगन है इसको भाए, चलना क्या उड़ना भी आए। तो इसका सही आंसर होगा तोता। दूसरा प्रश्न है, जिस स्थान पर विभिन्न प्रकार की पुस्तकें रखी जाती हैं उसे क्या कहते हैं? तो पुस्तकालय। तीसरा प्रश्न है, गणित में अंकों तथा चिन्हों की संख्या कितनी होती है? तो असंख्य। चौथा प्रश्न है, जिस प्रकार कान का संबंध सुनने से है उसी प्रकार जीभ का संबंध किससे होता है? तो स्वाद से। पांचवा प्रश्न है, किस संख्या की अक्षरों की वर्तनी अंग्रेजी स्पेलिंग में उस संख्या के समान अक्षरों की संख्या होती है? चार, अर्थात फोर। अब हम लोग उच्च प्राथमिक स्तर कक्षा छः से आठ का सामान्य ज्ञान देखेंगे। इसका पहला प्रश्न है, झारखंड के रांची में स्थित किस क्रिकेट स्टेडियम में तेईस से सत्ताईस फरवरी तक भारत और इंग्लैंड के बीच टेस्ट मैच खेला जाएगा? तो Jharkhand state cricket association international cricket stadium JSCA international stadium complex में। इसका दूसरा प्रश्न है, एशिया का सबसे बड़ा मसाला बाजार यानी मंडी कहाँ स्थित है? तो दिल्ली का खारी बावली मार्केट। तीसरा प्रश्न है, पृथ्वी का सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र कौन है? तो जैवमंडल। चौथा प्रश्न है, प्लेटफॉर्मों की संख्या के आधार पर भारत का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन जंक्शन कौन है? तो कोलकाता के हावड़ा जंक्शन में कुल बत्तीस प्लेटफॉर्म है।
पांचवा प्रश्न है, भारत की सबसे बड़ी तितली का क्या नाम है? तो गोल्डन बर्ड विंग अर्थात गोल्डन बर्ड विंग बटरफ्लाई। अब हम लोग माध्यमिक स्तर कक्षा 9 से 12 का सामान्य ज्ञान देखेंगे। इसका पहला प्रश्न है, वर्ल्ड डिफेंस शो अर्थात डब्ल्यू डी एस 4 से 8 फरवरी 2024 तक का आयोजन किस देश में किया गया है? तो सऊदी अरब में। दूसरा प्रश्न है, नीट यूजी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो national eligibility cum entrance test for under graduate. तीसरा प्रश्न है, FIFA federation international de football association की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल संघों के बीच एकता प्रदान करने के लिए गठित संगठन। चौथा प्रश्न है, हर्षा भोगले किस खेल के कमेंट्रेटर यानी टिप्पणीकार के रूप में विख्यात हैं? तो क्रिकेट। पांचवा और अंतिम प्रश्न है, 28 फरवरी 2024 को मनाए जाने वाले राष्ट्रीय विज्ञान दिवस एनएसडी नेशनल साइंस डे का थीम क्या रखा गया है? तो स्वदेशी प्रौद्योगिकियों का जश्न जो विज्ञान, प्रौद्योगिकी एवं नवाचार के लिए सार्वजनिक प्रशंसा को बढ़ावा देने पर केंद्रित होगा। तो डियर गाइज, I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.